हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको अपने चैनल Gardeji Information में। दोस्तों आज हम फुल डिटेल रिव्यू करने वाले हैं मारुति सुजुकी Alto 800 VXi variant की। अगर आपको एक बजट कार चाहिए जिसका माइलेज ज़्यादा हो, मेंटेनेंस कम आए, छोटी ईएमआई आए, कम डाउनपैमेंट देना पड़े, तो alto 800 एक बेस्ट ऑप्शन है। तो वीडियो में आप एंड तक बने रहिए, हम आपको इसके फीचर्स के साथ साथ बताएंगे कि आपको इसको खरीदने के लिए कितना डाउनपैमेंट देना होगा, कितनी ईएमआई आएगी और finance करवाने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगी। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके फ्रंट लुक से, जो कि alto 800 VXi variant में आपको बॉडी कलर बम्पर देखने को मिलेगा। बम्पर के बीच में आपको ब्लैक कलर की शानदार ग्रिल देखने को मिलेगी, रेडिएटर ग्रिल, जो इसके लुक को और शानदार बना रही है। यहाँ पे आपको मारुति का लोगो दिखाई देगा और ये जो है फ्रंट जो रेडिएटर ग्रिल है काफ़ी शानदार है। फॉग लैम्प वगैरह इसमें आपको देखने को नहीं मिलेंगे। हेडलैम्प्स की बात करें तो इसमें आपको हेलोजन हेडलैम्प देखने को मिलेगा जिसका लुक काफ़ी अच्छा है। ऊपर आपको फेंडर में जो दोनों साइड में टर्न इंडिकेटर देखने को मिलेंगे। साइड में दोनों फाटक में साइड मोल्डिंग दी गई है जो बाय डिफॉल्ट है, कंपनी की तरफ से लगी हुई आती है, जो भी इसके लुक को और इसकी सेफ्टी को ज़्यादा बढ़ा रही है। साइड से आप देख सकते हैं डोर हैंडल आपको बॉडी कलर में मिलेंगे। यहाँ पे फ्यूल भरवाने के लिए जगह दी गई है और ये देखिए काफ़ी शानदार। पीछे से जो टेल लैंप है उनकी भी अच्छी डिज़ाइन की गई है, पहले के मुकाबले काफ़ी अच्छे हैं। और यहाँ पे साइड मोल्डिंग दी गई है। टायर साइज़ की बात करें तो इसमें आपको 145 आर बारह इंच का इसमें आपको टायर्स देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इसके पीछे के लुक से, तो पीछे आप ये देख सकते हैं इसमें दो रियर पार्किंग सेंसर दिए गए हैं। जब भी आप ब्रेक लेते हैं यहाँ पे अल्टो की ब्रांडिंग की गई है, यहाँ पे मारुति सुजुकी का लोगो है, यहाँ पे आप नंबर प्लेट लगा सकते हैं। इसमें डिफोजर वगैरह ये आपको देखने को नहीं मिलेंगे। ये देखिए काफ़ी शानदार है, लुक है, काफ़ी अच्छा है, मजबूत है, कोई ज़्यादा मेंटेनेंस नहीं है। और इसमें आपको रिमोट कंट्रोल देखने को मिलेगा जिसमें आपको दो बटन लॉक और अनलॉक के मिलेंगे। और अंदर से अगर हम इसका इंटीरियर देखें तो इसके रेट के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा इसमें इंटीरियर दिया गया है। डिजिटल इसमें स्पीडोमीटर दिया गया है, इसमें आप स्पीड देख सकते हैं 180 की इसमें बताई जा रही है। और इसमें ट्रिप मीटर दिया गया है जिसमें आपको कई सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे। इसमें फ्यूल हाई लो या फिर हॉट और कूलेंट वगैरह ये सब आपको इसमें फीचर्स देखने को मिलेंगे। और दोनों साइड ड्राइवर और को ड्राइवर आपको एयरबैग देखने को मिलेंगे जो कि सेफ्टी के लिहाज से काफ़ी अच्छे हैं। इसके अलावा इसमें आपको A B S E B D भी देखने को मिलेगी। और इसमें आपको जो है म्यूजिक सिस्टम भी कंपनी की तरफ से फीड मिलेगा जिसमें आप यू एस बी ऑक्स से कनेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा ब्लूटूथ से भी कनेक्ट कर सकते हैं मोबाइल द्वारा। ये देखिए, और यहाँ पे जो है म्यूजिक के कंट्रोल्स दिए गए हैं। इसके अलावा इसमें आपको एसी देखने को मिलेगा, यहाँ पे एसी के जो है कंट्रोल दिए गए हैं।
और यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का चार्जर सॉकेट देखने को मिलेगा। और यहाँ पे कुछ रखने के लिए आपको थोड़ा स्पेस यहाँ पे दिया गया है। पाँच स्पीड मैनुअल गियर इसमें आपको देखने को मिलेंगे। और आगे के फ्रंट विंडो पावर विंडोज़ हैं जिसके कंट्रोल गियर लीवर के पास यहाँ पे दिए गए हैं। यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं पावर विंडोज़ को। आगे के दो पावर विंडो मिलेंगे इसमें। और इसमें जो है वाइट क्रीम और ब्लैक का शानदार कॉम्बिनेशन दिया गया है जो कि डुअल टोन इसको बनाता है। यहाँ पे जो है केबिन लैंप दिया गया है, अंधेरे में आप इसको जला सकते हैं। और यहाँ पे कुछ सामान रखने के लिए यहाँ पे भी केबिन दिया गया है। और एसी के जो वेंट हैं ये काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। आप इनको यूज़ के बाद इनको ऑफ कर सकते हैं ताकि इसमें धूल मिट्टी ना जमे। ये देखिए, और दोनों फाटक में आपको स्पीकर देखने को मिलेंगे। फ्रंट के दोनों फाटक में आपको स्पीकर। और ये देखिए, इसकी जो है सिल्वर क्रोम जो है डोर ओपनर है अंदर से वो दिए गए हैं। और वाइट क्रीम की शानदार इसमें कॉम्बिनेशन दिया गया है। और इसमें अगर ड्राइवर की साइज़ नॉर्मल है तो आराम से बैठ के ड्राइव कर सकता है, ज़्यादा इसमें कठिन नहीं है। और ड्राइवर सीट को आप अपने हिसाब से आगे और पीछे एडजस्ट कर सकते हैं, हालांकि इसकी हाइट को आप एडजस्ट नहीं कर सकते। और इसका जो है साइड मिरर को आप अंदर से मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। ये देखिए, आप जो है अंदर से ही एडजस्ट कर सकते हैं, हालांकि ये ऑटोमेटिक नहीं है, मैनुअली इसको आपको अंदर से ही एडजस्ट करना होगा। ये देखिए, पीछे की सीट से जो इसका इंटीरियर काफ़ी अच्छा है। और अगर पीछे की अगर हम नज़र दौड़ाएं तो आप देख सकते हैं इसमें सफिशिएंट जो है स्पेस दिया गया है। तीन जो नॉर्मल साइज़ के जो है पर्सन आराम से इसमें बैठ सकते हैं। इसके जो ड्राइवर सीट और को ड्राइवर सीट को थोड़ा पीछे किया हुआ है तो इसमें स्पेस कम है। यहाँ पे रियर पार्सल ट्रे दिया गया है, हल्का फुल्का सामान आप यहाँ पे रख सकते हैं। और पीछे भी आप तीन व्यक्ति को आराम से बिठा सकते हैं, तो ये पाँच सीटर हो जाती है। ये देखिए, साइड से आप देख सकते हैं ग्राउंड क्लियरेंस इसका काफ़ी अच्छा है, 160 mm का अच्छा इसका व्हील बेस दिया गया है, जिससे कि आप अगर छोटे-मोटे जो ब्रेकर आते हैं उस पर ये गाड़ी टच नहीं होती। जो हुंडई की इयोन थी काफ़ी ज़्यादा जो है नीचे से टच हो जाती थी, तो काफ़ी दिक्कतें आती थी। ये देखिए, अंदर से जो इसका इंटीरियर है इसके रेट के अकॉर्डिंग काफ़ी शानदार मेरे को लगा। चलने में भी काफ़ी स्मूथ है, कोई ज़्यादा इसकी जो है आवाज़ नहीं है, बिल्कुल साइलेंट है। पेट्रोल में इसका लगभग 22 प्लस का इसका माइलेज आता है, आप ये देख सकते हैं। जो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है काफ़ी अच्छा है इस गाड़ी का। और इसको हमने थोड़ी दूर ड्राइव करके भी देखा, काफ़ी सॉफ्ट है। हालांकि हुंडई की गाड़ी की जैसी स्मूथनेस इसमें नहीं देखने को मिली, लेकिन फिर भी गाड़ी है जो काफ़ी अच्छी है, इसमें आप आराम से बैठ सकते हैं। अगर आपकी थोड़ी हाइट ज़्यादा है तो फिर आपके थोड़े जो पैर हैं ऊपर डैशबोर्ड में टच होंगे, ये देख सकते हैं आप। बाकी गाड़ी मेरे को अच्छी लगी। अगर आप मध्यम वर्गीय फैमिली से बिलोंग करते हैं, आपका जो बजट कम है, आप साढ़े सात, आठ हज़ार, दस हज़ार रुपये तक की अगर आप ईएमआई बनवाना चाहते हैं तो एक बेस्ट फैमिली कार हो सकती है। बाईस प्लस का इसमें आपको माइलेज देखने को मिल जाएगा। और ये VXi variant है तो इसमें आपको बाहर से कोई ज़्यादा एक्सेसरीज लगवाने की ज़रूरत नहीं है सीट कवर के अलावा। म्यूजिक सिस्टम इसमें आपको लगा हुआ मिलेगा, एसी इसमें आ जाएगी, फ्रंट के दो पावर विंडोज़ इसमें आपको देखने को मिलेंगे। हालांकि इसमें आपको हुंडई की जो गाड़ियों की स्मूथनेस है वो आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगी। और इसमें आप ड्राइवर के अलावा चार पैसेंजर आराम से बैठ सकते हैं।
अब अगर हम इसका डायमेंशन देखें तो इसकी लंबाई है चौंतीस सौ पैंतालीस एम एम, चौड़ाई पंद्रह सौ पंद्रह M M with side moulding, height इसकी है चौदह सौ पिचहत्तर एम एम और इसका जो व्हील बेस है वो है तेईस सौ साठ एम एम का। इसके अलावा फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 35 लीटर की इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी और 177 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा। अगर हम इसके इंजन का पावर और परफॉर्मेंस देखें तो सात सौ छियानवे सीसी तीन सिलेंडर का आपको इंजन मिलेगा जो कि 35.3 किलोवाट पावर के साथ 69 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। माइलेज की बात करें तो पेट्रोल में आपको 22 से ज़्यादा का माइलेज मिलेगा और सीएनजी में आपको इकतीस से ज़्यादा का माइलेज देखने को मिलेगा। सेफ्टी के लिहाज से देखा जाए तो इसमें आपको डुअल एयरबैग के साथ ABS with EBD, smart rear parking sensor, driver को ड्राइवर सीट बेल्ट रिमाइंडर और पीछे के डोर में आपको चाइल्ड लॉक सेफ्टी भी देखने को मिलेगी। चलिए अब देखते हैं इसकी प्राइस। इसकी एक शोरूम प्राइस है चार लाख बारह हजार चार सौ अड़तालीस रुपये। इंश्योरेंस के लगेंगे सोलह हजार रुपये जो कि तीन साल का है। एक साल का first party with zero dep और दो साल का आपको थर्ड पार्टी का प्रीमियम मिलेगा। यानी एक साल बाद जब आप रिन्यू करवाते हैं तो आपको थर्ड पार्टी का प्रीमियम नहीं देना, केवल फर्स्ट पार्टी का ही देना है। आरटीओ के रजिस्ट्रेशन चार्ज के लगेंगे इकतीस हजार सात सौ अठहत्तर रुपये। ये राजस्थान का, अगर आप अदर स्टेट से हैं तो थोड़ा हज़ार पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये का थोड़ा डिफरेंट आ सकता है, कहीं पे ज़्यादा है कहीं पे कम है, तो आप उस हिसाब से देख लेना। टीआरसी और फास्टैग के लगेंगे सात सौ रुपये। ऑन रोड इसकी कीमत हो जाती है चार लाख साठ हज़ार नौ सौ छब्बीस रुपये। अभी दिवाली पे पच्चीस हज़ार रुपये तक का कैश डिस्काउंट मिल रहा है, तो आफ्टर डिस्काउंट ऑन रोड कीमत हो जाती है चार लाख पैंतीस हज़ार नौ सौ छब्बीस रुपये। अगर आपके पास कोई पुरानी कार है या आप एक्सचेंज करवाते हैं, आपके नाम से रजिस्टर्ड है, तो फिर आपको पंद्रह हज़ार रुपये तक का एक्सचेंज ऑफर भी मिल सकता है। इसके अलावा अगर आप गवर्नमेंट सर्वेंट हैं तो आपको पंद्रह सौ से तीन हज़ार रुपये तक का कॉर्पोरेट ऑफर भी मिल सकता है, तो उस हिसाब से आप देख सकते हैं। कई डीलर पाँच से छः हज़ार रुपये एक्सटेंडेड वारंटी और बारह से तेरह हज़ार रुपये एक्सेसरीज जोड़ते हैं, वो ऑप्शनल है, अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, अन्यथा आप कैंसिल करवा सकते हैं, उसके पैसे आपको नहीं देने। चलिए अब देखते हैं इसकी फाइनेंस डिटेल की। Alto 800 VXi variant खरीदने पर कितना डाउनपैमेंट देना होगा, कितनी ईएमआई आएगी। पहले हम बात करेंगे इनकम प्रूफ वाले कस्टमर की, जिनके पास इनकम प्रूफ है तो उसको कितना डाउनपैमेंट देना होगा, कितनी ईएमआई आएगी। अल्टो VXI की आफ्टर डिस्काउंट ऑन रोड कीमत है चार लाख पैंतीस हज़ार नौ सौ छब्बीस रुपये। अगर हम इसका 95% निकालते हैं तो फिर फाइनेंस अमाउंट हो जाता है चार लाख चौदह हज़ार एक सौ उनतीस रुपये। ऑन रोड कीमत में से फाइनेंस अमाउंट घटाने पे जो राशि बचती है, डाउनपैमेंट बचता है इक्कीस हज़ार सात सौ सत्तानवे रुपये। यानी जिन कस्टमर के पास इनकम प्रूफ है, जो गवर्नमेंट सर्वेंट है, वो मात्र इक्कीस हज़ार के डाउनपैमेंट में गाड़ी खरीद सकता है। अगर हम ईएमआई की बात करें तो उसमें ब्याज भी कम लगेगा और लंबी अवधि तक लोन करवा सकते हैं, यानी छोटी ईएमआई बनवा सकता है। तो सात साल के लिए अधिकतम लोन करवा सकता है। अगर हम चार लाख चौदह हज़ार एक सौ उनतीस रुपये का फाइनेंस करते हैं तो छः हज़ार तीन सौ तिरासी रुपये की चौरासी ई एम आई आएगी। और अगर हम इसमें ब्याज की बात करें तो एक लाख बाईस हज़ार तैंतालीस रुपये का इंटरेस्ट देना होगा मात्र, जो कि बहुत ज़्यादा कम है। अगर कोई कस्टमर थोड़ी बड़ी ईएमआई बनाना चाहता है, पाँच साल के लिए लोन करवाना चाहता है, तो फिर आठ हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपये की साठ ई एम आई आएगी और ब्याज देना होगा मात्र पिचासी हज़ार पाँच सौ इक्यावन रुपये, जो कि पाँच साल के लिए है। तो जो इनकम प्रूफ वाले कस्टमर हैं उनको इंटरेस्ट भी कम देना होगा और लंबी अवधि तक फाइनेंस भी करवा सकते हैं और मात्र इक्कीस हज़ार सात सौ सत्तानवे के डाउनपैमेंट में गाड़ी खरीद सकता है। अब बात करते हैं नॉन इनकम प्रूफ वाले कस्टमर के लिए कि उनको कितना डाउनपैमेंट देना होगा, कितनी ई एम आई आएगी। तो इसकी जो ऑन रोड कीमत सेम है चार पैंतीस नौ सौ छब्बीस रुपये।
इसका जो 95 हो रहा था इनकम प्रूफ वाले के लिए, यहाँ पे 80 से 85 परसेंट होगा। तो अगर हम 85 निकालते हैं चार पैंतीस का तो तीन लाख सत्तर हज़ार का राउंड फिगर में हम लोन करते हैं। तीन लाख सत्तर हज़ार का फाइनेंस अमाउंट हो जाता है तो डाउन पेमेंट बच जाता है पैंसठ हज़ार नौ सौ छब्बीस रुपये। यानी जो नॉन इनकम प्रूफ कस्टमर है वो भी पैंसठ हज़ार के डाउन पेमेंट में गाड़ी खरीद सकता है। अगर उसकी हम ईएमआई की बात करें तो ये सात साल के लिए लोन नहीं करवा सकते, पाँच साल के लिए अधिकतम लोन करवा सकते हैं। तो इसमें जो है ईएमआई आएगी सात हज़ार पाँच सौ इक्यानवे रुपये की साठ ईएमआई और इसमें इंटरेस्ट देना होगा पिचासी हज़ार चार सौ साठ रुपये। और अगर कोई कस्टमर दस हज़ार रुपये की ईएमआई बनवाना चाहता है तो फिर दस हज़ार दो सौ सोलह रुपये की बयालीस ई आएगी और इंटरेस्ट देना होगा उनसठ हज़ार बहत्तर रुपये, यानी चार साल के लिए लगभग बयालीस ई बनवा सकता है। तो ये नॉन इनकम प्रूफ कस्टमर के लिए है जिनके पास कोई इनकम प्रूफ नहीं है। अब बात करते हैं कि कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है फाइनेंस करवाने के लिए। तो पहले बात करेंगे इनकम प्रूफ वाले कस्टमर की। तो जिसके नाम से गाड़ी लेने हैं यानी एप्लीकेंट के अगर डॉक्यूमेंट की बात करें तो आपको normally Aadhaar card, PAN card, दो passport size photograph, bank passbook की फोटोकॉपी, दो या तीन चेक, घर का इलेक्ट्रिसिटी का बिल। इसके अलावा इनकम प्रूफ में आपको देना होगा दो या तीन साल की आईटीआर फाइल दे सकते हैं, दुकान, शॉप, जो भी आपकी कंपनी है, जीएसटी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट दे सकते हैं। अगर आप गवर्नमेंट सर्वेंट हैं तो सैलरी स्लिप और फॉर्म सोलह दे सकते हैं। अगर आप किसी प्राइवेट कंपनी में जॉब करते हैं तो तीन महीने की लेटेस्ट सैलरी स्लिप और बैंक स्टेटमेंट दे सकते हैं। तो यही नॉर्मल डॉक्यूमेंट चाहिए इनकम प्रूफ वाले कस्टमर को। अब बात करते हैं जिनके पास कोई इनकम प्रूफ नहीं है उनको क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। तो लगभग आईडी प्रूफ में सेम डॉक्यूमेंट चाहिए, यानी जिसके नाम से आपको गाड़ी लेनी है। एप्लीकेंट की बात करें तो आधार कार्ड, पैन कार्ड, दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, बैंक पासबुक की फोटोकॉपी, दो या तीन चेक और घर का इलेक्ट्रिसिटी का बिल। इसमें अगर आपकी उम्र 25 साल से कम है जिसके नाम से गाड़ी लेनी है तो उसमें कोई एप्लीकेंट लेना अनिवार्य है, जैसे कि अपने पिताजी या माताजी या फिर वाइफ को ले सकते हैं। तो उनके दो आईडी चाहिए, आधार कार्ड, पैन कार्ड और दो फोटोग्राफ चाहिए। और अगर इनकम प्रूफ आपके पास अगर एग्री लैंड है यानी खेती बाड़ी है तो फिर आप वो खेत की जमाबंदी दे सकते हैं, या फिर आपके पास कोई शॉप है, चाहे रजिस्टर्ड ना हो, छोटी मोटी कोई भी शॉप है तो उसकी फोटोग्राफ लगाकर भी आप फाइनेंस करवा सकते हैं। अगर ये नहीं भी है तो भी इसमें कोई इश्यू नहीं है। अगर ये होते हैं तो आपको थोड़ा बहुत इंटरेस्ट में थोड़ी छूट मिल सकती है। तो जिनके पास कोई खास इनकम प्रूफ नहीं है वो भी ऑन रोड कीमत का 85% लोन करवा सकता है और ये सामान्य से डॉक्यूमेंट देकर। और जिस कस्टमर की उम्र 25 या 25 साल से ऊपर है तो उसको कोई एप्लीकेंट लेने की भी जरूरत नहीं है, यानी घर में से किसी भी मेंबर के साइन करवाने की कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम लोन कंपनी की बात करें तो जो चोलामंडलम है, इंडसइंड बैंक है, और अगर बैंक की बात करें तो एक्सिस बैंक, एचडीएफसी बैंक जो अच्छी खासी फंडिंग कर रहे हैं। आज हम जो एक्सिस बैंक के बारे में बताएंगे क्योंकि एक्सिस बैंक बहुत ज़्यादा इजी लोन कर रही है, आपको मात्र केवाईसी पर ऑन रोड कीमत का 85% तक फंडिंग कर रही है। उम्मीद करता हूँ ये सभी आपके समझ में आ चुके होंगे। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।